देखिए जो प्रेडिक्शन्स आते थे उसके बावजूद हमने देखा है कि कॉंग्रेस को एक हार हर्याना में फेस करनी पड़ी है और इसके कारण अनेख है कि जिस तरीके का एक जो सुप्रीम कोर्ड का फैसला आया जो यहां का सुविधान ने दिया हुआ आरक्षन खतम करने का एक आगे कुछ बताई गई और हमने देखा कि कॉंग्रेस ने उसका स्वागत किया कॉंग्रेस के दो राज एक तेलंगना और गुसरा करनाटक इन्होंने इसको इंप्लिमेंट हम सबसे पहले करेंगे यह उनकी भोशना स्टेटमेंट रहा और हमने देखा कि आज पूरे देश में यह जो साजिश चल रही है आरक्षण को खतम करने की यह एक तरीके से सम्विधान पर हमला है और इसके खिलाफ यहां की जो जनता है उस जनता ने अपना मतदान किया है उसका परिणाम हुनको हर्याना में दिखता है और दूसरी बात साथ में जो यहां के यह छोटी छोटी बीजेपी के खिलाफ लडने वाली जो सेकुलर पार्टियां है उनको साथ में लेने का इरादा इनका नहीं है और इसका एक खामिया जी वहां पर आपको वोट में परिवर्तित हुई दिख रही है